नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 26 दिसंबर सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा अचानक एसएमएस अस्पताल पहुंचे। सीएम के अचानक पहुंचने से अधिकारियों के हाथ पैर फूल गए। सीएम ने अस्पताल में अव्यवस्था को लेकर नाराजगी जताई। दरअसल सीएम भजनलाल जेएलएन मार्ग से बीजेपी कार्यालय पहुंच रहे थे। इस दौरान वे एसएमएस हॉस्पिटल के पीछे की तरफ बांगड़ बिल्डिंग में औचक निरीक्षण के लिए पहुंच गए। अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा उस समय हॉस्पिटल में मौजूद नहीं थे। ऐसे में उपाधीक्षक डॉक्टर अनिल दुबे और डॉक्टर जगदीश मोदी ही दौड़कर सीएम के पास पहुंचे, लेकिन तब तक सीएम भजनलाल कई वार्डों में विजिट कर चुके थे। इस दौरान अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा मौके पर पहुंचे। सीएम ने उन्हें जमकर लताड़ा। अस्पताल में गंदगी देखकर सीएम जबरदस्त नाराज हुए। उन्होंने डॉक्टर अचल शर्मा से कहा कि ऑफिस में बैठकर काम नहीं होगा, कभी बाहर निकलकर हालात देखे हैं क्या? सीएम ने मरीजों के आसपास गंदगी देख अधिकारियों को फटकारा। उन्होंने तुरंत सफाई करवाने और मरीजों के परिजनों के लिए बैठने रहने की व्यवस्था करने के निर्देश दिए। राजस्थान में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के मंत्रिमंडल का विस्तार जल्द होगा। इसको लेकर राजभवन में तैयारियां शुरू हो गई हैं। आज या कल मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। 15 से 17 विधायक मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। मध्य प्रदेश सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार भी हो गया है। इससे पहले छत्तीसगढ़ में मंत्रिमंडल विस्तार हो चुका है। ऐसे में माना जा रहा है कि राजस्थान में भी मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने भी श्रीगंगानगर में मीडिया से कहा कि जल्द ही एक छोटा मंत्रिमंडल बनेगा, उसके बाद मंत्रिमंडल का विस्तार भी होगा। इसमें सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। ऐसे में मानकर चला जा रहा है कि सीएम भजनलाल शर्मा के मंत्रिमंडल में 15 से 17 मंत्री बन सकते हैं। वहीं लोकसभा चुनावों के बाद एक बार फिर मंत्रिमंडल का विस्तार देखने को मिल सकता है। राजस्थान की भजनलाल सरकार अपने पहले साल के कार्यकाल में छह से सात बड़े फैसले ले सकती है। कई फैसलों में गुजरात, मध्य प्रदेश के मॉडल भी नजर आएंगे, जिन्हें राजस्थान में भी लागू किया जाएगा। जयपुर से लेकर दिल्ली तक इस संदर्भ में तैयारियां की जा रही हैं। सबसे महत्वपूर्ण यह कानून बनाया जा सकता है जिसके तहत एक धर्म से संबंधित व्यक्ति किसी दूसरे धर्म से संबंधित व्यक्ति की प्रॉपर्टी बिना जिला कलेक्टर की अनुमति के खरीद बेच नहीं सकेगा। इसके अलावा नए जिलों को लेकर पुरानी सरकार के फैसलों में भी बदलाव की तैयारी है। सूत्रों की माने तो मुख्यमंत्री स्तर पर इसकी तैयारियां भी पूरी हो गई हैं। गुजरात में भाजपा सरकार ने बहुत से इलाकों को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित किया हुआ है। इसके लिए वहां एक एक्ट भी लागू किया हुआ है। इस तरह का एक एक्ट राजस्थान में भी लाया जा सकता है।
राजस्थान में सरकार बदलने के बाद अब छह दिन के भीतर नौकरशाही को भी नया मुखिया मिल जाएगा। मौजूदा मुख्य सचिव उषा शर्मा 31 दिसंबर को सेवानिवृत्त हो रही हैं। ऐसे में उनकी जगह नए मुख्य सचिव की तलाश जोरों पर है। मुख्य सचिव की रेस में करीब 10 आईएएस अधिकारियों के नाम चर्चा में है। हालांकि मुख्य सचिव की नियुक्ति में वरिष्ठता का कोई ज्यादा महत्व नहीं है। ऐसे में इस बार चौंकाने वाला नाम भी सामने आ सकता है। नौकरशाही के बीच चर्चा में मुख्य सचिव की दौड़ में वरिष्ठता के आधार पर उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईएएस अधिकारी सुबोध अग्रवाल, उन्नीस सौ नवासी बैच के वी श्रीनिवास, शुभ्रा सिंह, राजेश्वर सिंह, रोहित कुमार सिंह हैं। 1990 बैच के संजय मल्होत्रा, उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के सुधांशु पंत और उन्नीस सौ बानवे बैच के अभय कुमार और रजत कुमार शर्मा के नाम चर्चा में हैं। अयोध्या में होने वाले राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने के लिए राजस्थान से बड़ी संख्या में श्रद्धालु जाने की तैयारी कर रहे हैं। यह देखते हुए उत्तर पश्चिम रेलवे ने जयपुर, अजमेर, बीकानेर, उदयपुर, कोटा और जोधपुर से अयोध्या के लिए स्पेशल ट्रेनें संचालित करने का निर्णय किया है। इससे रामलला के दर्शन करने वाले भक्तों की बड़ी राहत मिलेगी। दरअसल राम मंदिर का भव्य उद्घाटन 22 जनवरी को होगा। समारोह में शामिल होने वाले लोगों को आवाजाही में परेशानी नहीं हो, इसके लिए स्पेशल ट्रेनों का संचालन 15 जनवरी से शुरू होगा। इन ट्रेनों को दो श्रेणी में बांटा गया है। पहली श्रेणी में उन ट्रेनों को शामिल किया गया है जो 15 से 25 जनवरी तक संचालित होंगी। इनमें से ज्यादातर ट्रेनों के एक या दो फेरे संचालित होंगे। दूसरी श्रेणी में सात ट्रेनों को शामिल किया गया है। ये ट्रेनें अप्रैल के शुरुआत तक दौड़ेंगी। बीकानेर जिले में फोटो एडिट कर एक व्यक्ति को ब्लैकमेल कर उससे लाखों रुपए हड़प लिए गए। इस संबंध में पांचू थाना क्षेत्र के कुंभासरिया निवासी अशोक कुमार ने पति पत्नी सहित तीन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। परिवादी के अनुसार घटना 13 नवंबर से 15 दिसंबर के बीच की है। रिपोर्ट में बताया कि आरोपियों द्वारा उसे फोन पर बहला फुसलाकर व धोखे से लेकर उसकी फोटो एडिट की और उस फोटो के जरिए ब्लैकमेल करने की धमकी देकर पैसे मांगे, जिस पर उसके द्वारा आरोपियों के धोखे में आकर अलग अलग किश्तों में दो लाख छब्बीस हजार रुपये डाल दिए। पुलिस ने आरोपित पश्चिम दिल्ली निवासी विशाल वर्मा, अमेठी यूपी निवासी आलोक कुमार व विशाल की पत्नी प्रिया वर्मा के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पंजाब के कपूरथला में आईलेट्स पास दो युवतियों द्वारा कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के नाम पर लाखों रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। जांच के बाद पुलिस ने दो युवकों की शिकायत पर सिटी थाना टू में मां बेटी सहित तीन महिलाओं पर दो एफआईआर दर्ज की है। पहले मामले में पीड़ित ने बताया कि उसके भाई सौरभ की कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करने का फैसला किया और शादी पर करीब पाँच लाख रुपए खर्च किए और विदेश भेजने के लिए चालीस लाख रुपए खर्च किए, लेकिन मोगा निवासी युवती ने कनाडा पहुंचने के बाद कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक अपने पति को विदेश नहीं बुलाया। वहीं दूसरे मामले में युवती अर्शदीप कौर निवासी गुरु तेग बहादुर नगर नए पति पर पासपोर्ट बनवाकर पति गुरमीत सिंह निवासी मोहल्ला नर्सरी को बताए बिना ही विदेश चली गई। इस दौरान युवक से क्रमशः साढ़े आठ लाख की ठगी कर ली। पुलिस मामलों की जांच कर रही है।
अलवर जिले में सिर पर पिस्तौल से हमला कर एक व्यापारी से सात लाख से अधिक की लूट का मामला एनईबी थाना क्षेत्र में सामने आया है। जानकारी के अनुसार लूट की यह घटना मन्ना के रोड की है, जहां से पुलिस थाना 100 मीटर की दूरी पर है, जहां एक बाइक पर तीन लोगों ने बुजुर्ग के सिर पर पिस्तौल से वार कर उससे सात लाख चौंतीस हजार रुपये लूट लिए। शास्त्री नगर मेडिकल कॉलोनी निवासी रामस्वरूप निहानिया प्याज के व्यापारी सुबह घर से मंडी के लिए निकले तो मन्ना का रोड पर तीन हथियारबंद लुटेरों ने व्यापारी के सिर पर हथियार से चोट मारकर व्यापारी से लगभग साढ़े सात लाख रुपए लूट लिए और व्यापारी की स्कूटी लेकर फरार हो गए। हरियाणा के सिरसा में पुलिस ने करीब 50 लाख रुपए कीमत की हेरोइन के साथ दो युवकों को गिरफ्तार किया है। वे पंजाब से हेरोइन लेकर सिरसा में सप्लाई के लिए आ रहे थे। कालांवाली सीआईए पुलिस ने उनको रास्ते में ही नशे के साथ दबोच लिया। उनकी तलाशी में 402 ग्राम हेरोइन बरामद हुए हैं। कालांवाली थाने में मादक पदार्थ अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज की गई है। पुलिस उनसे पूछताछ कर रही है। जानकारी के अनुसार कालांवाली थाना पुलिस को गश्त के दौरान सूचना मिली कि पंजाब से दो तस्कर सिरसा में लाखों रुपयों की हेरोइन सप्लाई के लिए जा रहे हैं। इसके बाद पुलिस ने पंजाब सीमा के पास असीर रोड पर नाकाबंदी कर दी। कुछ समय बाद एक वरना गाड़ी आती दिखाई दी। पुलिस ने गाड़ी को रुकवाया। पुलिस ने उन्हें हिरासत में लेकर गाड़ी की तलाशी ली तो उसमें से 402 ग्राम हेरोइन मिली। युवकों की पहचान चरणजीत सिंह निवासी गांव जगमाल वाली और गुरजीत सिंह निवासी गांव घुक्का वाली जिला सिरसा के रूप में हुई है। कांग्रेस सरकार के समय राज्य में शुरू की गई चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के नियम कायदों को बरकरार रखते हुए अब इसे आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के प्रमुख नाम से आगे बढ़ाया जाएगा। पूर्व में केंद्र और राज्य सरकार के बीच हुए समझौते के तहत योजना के नाम में आयुष्मान और मुख्यमंत्री दोनों शब्द जोड़े गए हैं, जिसके तहत केंद्र से खाद्य सुरक्षा के तहत पंजीकृत परिवारों के लिए बीमा राशि राज्य सरकार को लगातार मिल रही है। सरकार बदली तो अधिकारियों का कहना है कि पूर्व सरकार के समय इस नाम से आयुष्मान भारत हटाकर प्रचारित करना शुरू कर दिया गया था, जिससे लोगों में भ्रम हुआ कि यह योजना राज्य सरकार की ओर से संचालित है। यदि राज्य सरकार चिरंजीवी बीमा को पूरी तरह बंद कर पूरे देश की तरह आयुष्मान मॉडल लागू करती है तो केंद्र को अपनी योजना के नियम बदलने पड़ेंगे। हरियाणा के फतेहाबाद में रिश्तों को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है। नहर कॉलोनी में एक बहू द्वारा अपने बुजुर्ग सास ससुर को घर से बाहर निकाल दिया। बुजुर्ग दंपति ने अब दर दर की ठोकरें खाने के बाद मंदिर में आसरा लिया है। दोनों का कहना है कि न तो उनका बेटा उनकी सुध ले रहा है, न ही पुलिस कोई कार्रवाई कर रही है। बहू ने उनके बेटे से दूसरी शादी की है। फतेहाबाद के दुर्गा मंदिर के पास बैठी बुजुर्ग महिला ने बताया उसके बेटे ने कुछ माह पहले गंगानगर की रहने वाली महिला से शादी की थी। महिला की दूसरी शादी थी और उसके पहले बच्चे भी हैं। अब कुछ दिनों में उनकी बहू उन्हें परेशान कर रही है और घर से बाहर निकाल दिया। उनके रिश्तेदार आए और उन्हें अपने साथ श्री गंगानगर ले गए थे। आज वे वापस उन्हें यहां छोड़ आए। वे पुलिस के पास गए तो पुलिस ने भी कोई कार्रवाई नहीं की, जिस कारण भटक भटक कर अब भगवान के दर पर आकर बैठ गए हैं।